इस दुनिया में हमारे आसपास दो तरह की चीज़ें हो सकती हैं, some things which are moving and some things which are not moving. तो जो चीज़ें मूव कर रही हैं उन्हें हम कहते हैं कि ओके ये चीज़ें जो है ये Motion में है, और जो चीज़ें मूव नहीं करती हैं उन्हें हम कहते हैं कि ये रेस्ट में है। Motion अपने आप में इतना इंटरेस्टिंग और इतना इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि आप अगर अंदाज़ा लगाएं कि एक सैटेलाइट को उसके ऑर्बिट में एस्टेब्लिश करने से लेकर आपकी फ़्लाइट किस टाइम पे लैंड करेगी, उस एग्जैक्ट टाइम की कैलकुलेशन के लिए हमें Motion के बारे में सब कुछ पता होना ज़रूरी है कि कितने टाइम में किस जगह पर आप कितना डिस्टेंस ट्रेवल करोगे। अब यहाँ बहुत सारी ऐसी ऐसी टर्म्स आ रही हैं क्योंकि डिस्टेंस, टाइम, स्पीड वगैरह वगैरह, तो ये सब हम डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। Hello everyone, I am doctor Sachin Kumar, welcome to S Chand Academy. और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर Motion, जो कि आपकी फेवरेट बुक lakhmirsingh manjeetkaur के ninth क्लास की बुक में है। तो physics की इस बुक का जो पहला चैप्टर है Motion, वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। So let's begin with chapter 1 which is motion. तो Motion जो नाम है वो अपने आप में इतना गूढ़ है, इतनी उसके अंदर डिटेलिंग है कि सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि Motion क्या होता है। सो इफ वी डिस्कस कि Motion क्या है, तो आपको कैसे पता चलता है कि कोई चीज़ Motion में है या नहीं है। तो एक सिंपल सा आइडिया है कि अगर इस बोर्ड के रिस्पेक्ट में मैं आपको अपनी पोजीशन चेंज होता हुआ नज़र आ रहा हूं, then I am in motion. तो हम किसी भी Motion को स्टडी करने के लिए क्या करते हैं, we take, we choose one reference point. उस रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में अगर कोई चीज़ अपनी सिचुएशन को, अपनी पोजीशन को चेंज कर रही है, देन वी कॉल कि वो जो आपका ऑब्जेक्ट है वो Motion में है। तो हम फर्स्ट पेज पे ही अगर इसकी डेफिनेशन को देखें तो यहाँ पर हमारे पास डेफिनेशन आ जाती है, okay, a common characteristic of all the moving bodies is that they change their position with time.
तो जो भी मूविंग ऑब्जेक्ट है उसकी खास कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि वो अपना पोजीशन टाइम के साथ चेंज करते रहते हैं। तो अगर हम इसे देखें तो हमारे पास मान लीजिए कोई एक पार्टिकल यहाँ पर है एंड अब हमने एक सेकंड वेट किया, नेक्स्ट सेकंड ये ऑब्जेक्ट जो है ये यहाँ पहुँच गया और उसके बाद नेक्स्ट सेकंड अगर हम देख रहे हैं तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ पहुँच गया। तो ये ऑब्जेक्ट जो है वो हर सेकंड इन टाइम इस बोर्ड, कोई भी जो चीज़ हम स्टेशनरी रेफरेंस ले रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में ये हमें मूविंग नज़र आ रहा है, इसकी पोजीशन जो है वो इन टाइम चेंज हो रही है। तो इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि okay this is in motion. तो Motion का बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स है आपके पास, the common characteristics of all the bodies is that they change their position with time. तो ये हमने अभी Motion को समझा। अब हमारे पास क्या है कि हम Motion के बारे में और कुछ चीज़ें जानते हैं। तो यहाँ फर्स्ट पेज पे जो डेफिनेशंस हैं वो एक रेफरेंस पॉइंट पे विद रिस्पेक्ट टू टाइम, एक रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में चेंज होने को आपका Motion एक्सप्लेन कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम पेज देखते हैं इसमें, so you will find that कि ओके अब एक एग्जाम्पल है, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है कि आप जब भी एक कार में मूव कर रहे हैं तो कार में आप बेसिकली क्या देखते हैं, आप देखते हैं कि आसपास के जितने ऑब्जेक्ट्स हैं वो पीछे की तरफ जा रहे हैं। सो, तो ये जो ट्रीज हैं यहाँ पर, ये जो ट्रीज आपके पास स्टेशनरी हैं, with respect to these trees हम देखते हैं कि हम कितना तेज जा रहे हैं। हम ये देखते हैं कि वो जो पेड़ हैं जो स्टेशनरी हैं रोड के ऊपर वो कितनी स्पीड से पीछे जा रहे हैं, हमें उससे अंदाज़ा लग जाता है कि हम कितनी स्पीड से आगे जा रहे हैं। सो, ये हमारे ट्रीज या ये हाउस या हमारे सड़क के आसपास जो भी चीज़ें हैं ये सब क्या हैं, हमारे लिए स्टेशनरी रेफरेंस पॉइंट की तरह काम करती हैं। सो इन दिस वे हम इसको Motion को स्टडी करते हैं। सो ओवरऑल जो अभी मैंने आपको डेफिनेशन बताई वो आपके पास यहाँ है कि if a body moves fairly fast, कोई चीज़ फास्ट मूव कर रही है तो आपके पास क्या होती है, then its movement can be observed easily, but if a body moves very slowly then it becomes difficult to observe its movement immediately. तो एक खास बात है कि अगर कोई बहुत बहुत स्लो प्रोसेसेस है तो बहुत स्लो प्रोसेसेस में वेलोसिटीज़ जो है वो, क्योंकि हमारी परसिस्टेंस इतनी नहीं है कि हम उसे एक सेकंड में वो कहाँ था अगले सेकंड में कहाँ था, तो वो उसे एग्जैक्टली हम उसे ऑब्जर्व कर पाएँ। तो जो स्लो छोटे टाइम इंटरवल में जो उसकी Motion को डिटेक्ट करना है वो हमारे लिए इतना इजी नहीं होता। हम हाँ देख लेते हैं कि ओके 10 सेकंड में या अ, एक मिनट में कोई चीज़ कितनी ट्रैवल की है वो हम ज़रूर ऑब्जर्व कर सकते हैं। नाउ अब Motion के बाद हम ओवरऑल क्या होगा कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे चले जाएंगे। अब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे चले जाने से हमारे पास यहाँ पर चीज़ आती है जिसे हम बोलते हैं डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट से हम इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो एक आपका इनिशियल पॉइंट है जहां से आप स्टार्ट हुए, एक आपका फाइनल पॉइंट है जहां पर आप पहुंचे। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो रिलेशन है उसको हम डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट से समझ सकते हैं। अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में ये बुक बेसिकली क्या कहती है कि डिस्टेंस सबसे पहले हम बाय डेफिनेशन जाते हैं, उसके बाद हम इसका एक एग्जाम्पल देखेंगे कि जो general life example. So what is distance? Distance, the distance travelled by a body is the actual length of the path covered. तो आपके पास you have one point A and आपके पास एक पॉइंट है बी, एंड आप किसी और पाथ से आप बी पर पहुंचे, ए से बी तक। सो द एक्चुअल लेंथ, यहां से ट्रेवल करते हुए जो आपकी एक्चुअल लेंथ बनेगी इस पाथ की, वो है आपका डिस्टेंस। एंड तो ये क्या है, ये आपके पास डिस्टेंस है जो एक्चुअल लेंथ है। नाउ अब हम इसको आगे अगर स्टडी करें तो फर्दर हमें एक्सप्लेन किया जाता है कि व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट क्या है? डिस्प्लेसमेंट जो है आपके पास वो है shortest length of the path. जो ए से बी पॉइंट के बीच में जो शॉर्टेस्ट लेंथ होगी जिस पाथ की, वो आपके पास डिस्प्लेसमेंट होता है। तो आपका डिस्टेंस तो ज़्यादा हो सकता है कि जैसे हम इसी एग्जांपल में देखें तो ये हमारे पास एक डिस्टेंस है, बट अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो ये मेरे पास डिस्प्लेसमेंट है, द शॉर्टेस्ट पाथ जो हो सकता है। नाउ एक छोटा सा एग्जाम्पल, ठीक है, मैं इस केस में आपको दे सकता हूँ कि जैसे आ, स्कूल में कई बच्चे होते हैं तो उनको जब क्लास में मन नहीं लग रहा होता, सो व्हाट दे डू कि वो वॉशरूम जाते हैं कि ओके मैं वॉशरूम जा सकता हूँ, पूछते हैं टीचर से, then teacher allows them, okay. So from classroom to washroom they go direct, but जब वॉशरूम से वापस क्लास में आना होता है लेकिन उनका मन नहीं कर रहा होता, तो वो क्या करते हैं, they go to one corridor, फिर देन अनदर रो, फिर उसके बाद घूमते फिरते वो एंड में क्लास पे आते हैं, क्योंकि जाना तो आखिर में क्लास में ही है। सो ओवरऑल अगर आप इसे समझें तो ये क्या है, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है So that is your displacement. And उसके बाद किसी भी अलग-अलग रास्ते से घूमते फिरते अपनी क्लास में आना, तो वो क्या है, वो आपका डिस्टेंस है। Actual length of the path basically वो आपका डिस्टेंस होता है, एंड जो शॉर्टेस्ट है वो आपका डिस्प्लेसमेंट होता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट इसी पाथ पर ट्रेवल किया है जो कि शॉर्टेस्ट है, इट मींस आपका डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट दोनों इक्वल है। ठीक है, तो जो शॉर्टेस्ट पाथ है उसकी लेंथ और जो आपका एक्चुअल पाथ भी वही है अगर, so then they are equal. And in case आप, हम एक और एग्जांपल इस बुक में हम देख सकते हैं। सो जैसे कि हम यहाँ एक ट्रायंगल देख पा रहे हैं, सो अगर मैं इस ट्रायंगल को यहाँ पर एनलार्ज करके देखता हूँ, सो यहाँ क्या है, ये ए पॉइंट से हम बी पॉइंट पर कंसिडर 5 किलोमीटर हमने ट्रेवल किया, एंड देन बी पॉइंट से सी पॉइंट पर 3 किलोमीटर ट्रेवल किया। सो ओवरऑल अगर हम देखें तो ए से सी पॉइंट के लिए जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड है कि कितना एक्चुअल पाथ कितना ट्रेवल किया, जो गाड़ी वाला है या बस वाला है वो आपसे कितना चार्ज करेगा कितने किलोमीटर्स के लिए, so that will be your 5 kilometre plus 3 kilometres, 8 kilometres. But अगर हम बात करें कि आपके पास शॉर्टेस्ट कोई पाथ अवेलेबल होता या आपको शॉर्टेस्ट पाथ से ही जाना होता, सो देन वो ए से सी पॉइंट के बीच में जो एक्चुअल आपके पास लेंथ बन रही थी वो आपके पास 4 किलोमीटर थी। तो ये 4 किलोमीटर है आपके पास displacement, but the distance is your 5 plus 3 8 kilometres. तो इस तरीके से हम डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के कंसेप्ट को समझते हैं। सो लेट्स लुक कि इसकी जो डेफिनेशंस हैं वो हमारे पास और किस तरीके से हैं। When a body moves from one position to another, the shortest distance between the initial position and the final position of the body along with direction is known as its displacement. तो shortest जो आपका पाथ बनता है A से B को मिलाते हुए जो डायरेक्शन बनती है उसी में सिर्फ, सो देन उसकी जो लेंथ है वो आपके पास डिस्प्लेसमेंट है, जैसे कि हमने अभी पिछले एग्जाम्पल में देखा। नाउ यहाँ एक और हमारे पास एग्जाम्पल है कि एक सर्कुलर पाथ का। सो व्हाट इज दैट हम डिस्कस करते हैं। तो एक सर्कुलर पाथ के लिए we can take this here.
तो हम देख सकते हैं कि when we have point A, और क्या हुआ, इस ए पॉइंट से कोई ऑब्जेक्ट मूव करता हुआ आपके पास वापस ए पॉइंट पे आ जाता है। ठीक है, तो अगर आप ए पॉइंट पे वापस आ गए तो एंड में आपके पास क्या हुआ कि आपने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया, so that is the actual path length. Actual path length is your perimeter of this circle. But what is your displacement? Displacement is the shortest distance between initial and final point. और जब इनिशियल और फाइनल पॉइंट दोनों आपके पास सेम है, देन आपके पास डिस्प्लेसमेंट हो जाता है जीरो। सो, इस चीज से हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जो डिस्टेंस है आपका वो आपका जीरो नहीं हो सकता। आप कैसे भी motion कर रहे हैं, अगर if you are in motion then distance zero नहीं हो सकता। And yes there is a possibility कि आपका डिस्प्लेसमेंट जीरो हो इन सम केसेस। तो हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बारे में कई चीज़ें पढ़ी। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल हो सकते हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की बेसिक डेफिनेशंस में क्या डिफरेंस है, और यहाँ पर हमने एक एग्जांपल लिया जो कि यहाँ एक्सप्लेन्ड है कि आपके पास डिस्प्लेसमेंट जो है वो आपके पास ज़ीरो हो सकता है, पर डिस्टेंस जो है वो आपके पास ज़ीरो नहीं हो सकता। तो इन सब को क्लब करते हुए अब हम समझते हैं कि ये तो हुआ कि कितना डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है। अब अगर इसको हम इन टाइम वेरिएशन इसका स्टडी करें तो वो कैसे होगा कि अगर मैं इसको इन टाइम स्टडी करना चाहूँ कि कितना डिस्टेंस मैंने कितने टाइम के अंदर कवर किया है, ये मैं समझना चाहता हूँ। तो इस सब के बारे में जानेंगे हम एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Hello students, my name is Aditya and I welcome you all to S Chand Academy channel. I think आप सब लोगों ने lakhmirsingh और manjeetkaur की किताबें तो पढ़ी ही होंगी। मैंने भी पढ़ी थी जब मैं एक स्टूडेंट था। ninth और tenth क्लास में इनकी science की बुक्स बहुत ही पॉपुलर हैं। टेक्नोलॉजी इंप्रूव होने के साथ-साथ बहुत सारी चीज़ें एडवांस हो चुकी हैं और इमेजिन कीजिए कि आप ये किताबें पढ़ने के साथ-साथ अगर ये वीडियो बुक्स की फॉर्म में आपको मिल जाए, लाइन बाय लाइन एक टीचर आपको इन बुक्स को एक्सप्लेन करें तो आपको पढ़ने में कितनी मदद मिल जाएगी। So S Chand Academy brings to you all these books for class 9th and 10th for chemistry, physics and biology आपके लिए लेकर आए हैं वीडियो फॉर्मेट में। So you can share, subscribe and like to this channel and you can press bell icon for regular updates.
Welcome back to S Chand Academy. Break पर जाने से पहले हमने डिस्कस किया था कि कोई ऑब्जेक्ट इन motion कैसे होता है एंड motion में भी जब वो motion करेगा तो उसके बाद डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट नाम की दो क्वांटिटीज़ वो हमने डिस्कस की थी। अब उससे रिलेटेड एक छोटा सा न्यूमेरिकल हम देखते हैं। तो इस क्वेश्चन को हम एनलार्ज करके देखते हैं। सो, क्या है कि a man travels a distance of 1.5 metre towards east. ठीक है, तो एक डायरेक्शन है ईस्ट, उसकी तरफ 1.5 मीटर ट्रेवल करता है, then 2.0 metre towards south and finally two four point five metre towards east. Okay, तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जैसे जब डायरेक्शंस जो होती हैं हमारे पास वो इस तरीके से हम स्टडी कर सकते हैं क्योंकि इफ़ देयर इज़ ईस्ट तो ये ईस्ट है, देन उसके जो अपोजिट है वो आपका वेस्ट होगा एंड उसके जो लेफ्ट साइड में बनेगा तो वो आपके पास नॉर्थ होगा and this will be your south. So east, west, north and south, तो इस तरीके से आपका बनेगा। सो ओवरऑल फर्स्ट उसने ट्रेवल किया 1.5 metre towards east, 1.5 metre towards east travel किया। After that towards south 2 metre, so 2 metre towards south, तो ये आपकी साउथ डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन में 2 metres. And then finally 4.5 metre towards east, again 4.5 metre towards east. अब ये जो है ये आपका एक्चुअल पाथ है, तो एक्चुअल पाथ जो ट्रेवल किया this is like this. And अब अगर हम देखें कि इसमें डिस्टेंस ट्रेवल्ड क्या है, so distance travelled is this quantity 1.5 metre plus 2 metre plus this quantity 4.5 metre. तो ये तीनों क्वांटिटीज को अगर हम सम कर दें 1.5, 2 and 4.5, so this will be your distance travelled, क्योंकि ये क्या है, ये एक्चुअल पाथ लेंथ है। एंड अगर हमें देखना हो कि okay what is displacement, so what is displacement के हमने शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ इसमें क्या बनेगी, तो ऐसे क्वेश्चन में आप सिर्फ क्या कर सकते हैं कि ये जो पैरामीटर्स हैं you can just rearrange them. So इसमें दोनों ईस्ट की डायरेक्शंस को आप एक साथ नोटिफाई कर सकते हैं। So this is your 1.5 and this is your 4.5 and this is your 2। So ये क्या है, ये आपके पास एक ट्रायंगल बन जाता है। तो उस राइट एंगल ट्रायंगल का अगर आप सिर्फ, अ, डायगोनल फाइंड आउट करते हैं पाइथागोरस थ्योरम से, so then you can calculate the path length of the shortest path length which is the displacement.
तो ये आपके पास रहेगा 1.5, ये आपके पास रहेगा 4.5, together it this will be 6 metre. So this length is 6 metre, this length is 2 metre metre and using Pythagoras theorem हम इसकी लेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं। And here we get, so this is 6.3 metre from this numerical. तो ये है हमारे पास एक एग्जाम्पल जिसमें हमने देखा कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट किस तरीके से वर्क करते हैं। अब अगर मैं इसी चीज़ को स्टडी कर रहा हूं, इसका variation with respect to time, कि कितने टाइम में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया मैंने या कितने टाइम में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो जब मैं इसको स्टडी करता हूं देन हमारे पास ये आता है। उससे पहले हमें समझना पड़ेगा uniform motion and non uniform motion. तो यूनिफॉर्म Motion क्या है, हम अब स्टडी कर रहे हैं इसी Motion को, इसी डिस्टेंस ट्रेवल को with respect to time. Now uniform motion हमें बताता है कि जब इन टाइम ये जो डिस्टेंस है हमारा ट्रेवल हो रहा है, ये इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है in equal interval of time. मान लीजिए पहले एक मिनट में आपने 10 मीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो दूसरे मिनट में 10 मीटर और हो जाएगा, तीसरे मिनट में 10 मीटर और हो जाएगा, तो ये यूनिफॉर्मली चलेगा। तो अगर इसके प्लॉट को हम यहाँ पर देखें, सो दिस प्लॉट, तो ये हमारे पास एक यूनिफॉर्म Motion को एक्सप्रेस करता है। So in this uniform motion आप देख सकते हैं कि टाइम और डिस्टेंस के बीच में यहाँ हमारा प्लॉट है। सो, जैसे जैसे टाइम इंक्रीज कर रहा है इन दिस डायरेक्शन, वैसे वैसे यहाँ आपका distance from your initial point जो आपने लिया है वो आपका वो भी इंक्रीज कर रहा है। सो दैट्स वाई हम इसको कहते हैं यूनिफॉर्म Motion. हर चीज़ बराबर बराबर चल रही है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल। तो वही इसकी डेफिनेशन है, a body has a uniform motion if it travels equal distance in equal interval of time, no matter how small these time intervals may be. तो आप कितना भी छोटा टाइम लो, अगर आप उसे एक सेकंड पे देखो तो हर उस सेकंड में आपके पास जितना डिस्टेंस है वो इक्वल होना चाहिए। आप उसे एक मिनट में देखो तो वो एक मिनट में इक्वल होना चाहिए। इसी तरीके से किसी भी टाइम स्केल पे वो आपके पास इक्वल रहना चाहिए। सिमिलरली अब आपके पास एक चीज़ हो जाती है जिसे हम कहते हैं non uniform motion. So what is non uniform motion? के यूनिफॉर्म से अपोजिट, जब जो आपके पास टाइम है उसके अंदर जो डिस्टेंस ट्रेवल्ड है वो इक्वल ना रहे, वो अनइक्वल हो जाए, कभी कम कभी ज़्यादा, ठीक है, तो वो किसी भी तरीके से उसके बाद फिर रैंडम बिहेव कर सकता है। So that is your non uniform motion.
तो आपने देखा होगा कि जैसे अगर हम किसी बॉल को ड्रॉप करते हैं तो वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव नहीं करती, वो इनिशियली उसकी वेलोसिटी जो है जो वो, वो बहुत कम, ठीक है, ट्रैवल करती है, धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ती है और जैसे जैसे वो नीचे जाती है विद टाइम उसकी स्पीड और ज़्यादा बढ़ती जाती है। तो जैसे अगर हम इस पिक्चर में देखें तो इनिशियली बहुत कम आपका Motion है, उसके बाद अगले सेकंड में वो ज़्यादा, अगले सेकंड में और ज़्यादा, फिर और ज़्यादा, और इस तरीके से आपका ऐसे Motion इसमें बनता है। तो ये आपके पास नॉन यूनिफॉर्म Motion का एग्जाम्पल है। नाउ तो Motion जो हमने यूनिफॉर्म Motion पढ़ा कि इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल हो in equal interval of time, और उसके बाद नॉन यूनिफॉर्म पढ़ा कि जब नॉन यूनिफॉर्म के अंदर unequal distance in equal intervals of time आपके पास है। अब हम इस चीज़ को क्वांटिफाई कर सकते हैं विद सम थिंग्स जिसको हम बोलते हैं कि स्पीड, वेलोसिटी एंड एसेलरेशन। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले दो क्वांटिटीज पढ़ी, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। फिर हमने उसमें टाइम ऐड किया, जो कि अब टाइम के साथ वेरिएशन हमें देखना है डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट का। तो उसी से डिराइव्ड हमारे पास क्वांटिटी आती है speed and velocity. So let's look at what are these. तो जो आपके पास स्पीड है वो स्पीड क्या है? स्पीड इज बेसिकली जब मैं डिस्टेंस को क्वांटिफाई कर रहा हूं with respect to time. So your speed is basically the speed of a body gives us an idea of how slow or fast the body is moving. तो ये हमें पता चलता है कि ओके कितना डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है, कि okay this is a normal thing. अब उसके बाद क्या है, the speed of a body is the distance travelled by it per unit time. Per unit time में कितना डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है वो है उसकी स्पीड। तो अगर बेसिकली हमारे पास जो गाड़ी में स्पीडोमीटर होता है उस पर क्या लिखा है, उस पर लिखा रहता है आपके पास किलोमीटर पर आवर। इसका मतलब क्या हुआ कि इतने किलोमीटर इतने आवर में ट्रेवल हो, इस स्पीड से हम चल रहे हैं। सो स्पीड ओवरऑल उसमें आपके पास क्या है कि कितना डिस्टेंस ट्रेवल होगा आपके पास पर यूनिट टाइम, तो ये आपके पास है स्पीड। एंड इसको आप सीधा कोरिलेट कर सकते हैं कि लाइक जैसे हमने एग्जांपल लिया था कि from point A to B जो भी पाथ आपने चूज किया है, इस पाथ को ट्रेवल करने में आपको कितनी डिस्टेंस आपने ट्रेवल की है, ठीक है, तो उसकी पाथ लेंथ डिवाइड बाय इसमें जो भी आपका टाइम लगा हो, सो दैट टाइम, इससे हमें पता चल सकता है कि हमारी स्पीड क्या है। So overall distance travel divide by time taken is your speed. तो वैसे ही स्पीडोमीटर्स में मान लीजिए फोर आवर्स के अंदर हंड्रेड किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, तो हम कह सकते हैं कि ओके ट्वेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर, ये हमारे पास ट्वेंटी फाइव के एम पर एच, तो किलोमीटर पर आवर इस स्पीड से वो गाड़ी चल रही थी। तो ये जो हमारी कार की स्पीड है जिसको हम 25 किलोमीटर पर आवर कह रहे हैं, तो कार की स्पीड हमेशा तो 25 किलोमीटर पर आवर तो नहीं रही होगी, किसी जगह पे कोई स्पीड ब्रेकर भी आया होगा, किसी जगह पे कोई रेड लाइट भी आई होगी, तो वो काफ़ी वेरिएशन चला होगा। तो ऐसी जगह पर हम क्या करते हैं, ऐसी चीज़ों को अंडरस्टैंड करने के लिए हम स्टडी करते हैं average speed. So what is the average speed? Basically हमने जो भी हमारा पाथ है, जो भी हमारा टूर है, उस पूरे टूर के अंदर हमने टोटल डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया डिवाइड बाय हमने टोटल उसमें कितना टाइम लिया। तो टोटल डिस्टेंस हम फाइंड आउट करते हैं कि इतने टाइम में हम इतना डिस्टेंस चले गए, बीच में कभी रुकना पड़ा, कभी आ, खाली सड़क मिली तो काफ़ी स्पीड से आगे बढ़ गए, तो उन सबको हम एवरेज आउट कर देते हैं। So that is your average speed which is equal to total distance travel by total time. And then हमारे पास एवरेज स्पीड्स हैं कुछ आ, हमारे पास क्रिएचर्स की। टोर्टोइज जो है आपने देखा है कि काफ़ी स्लो चलता है, सो 0.06 मीटर पर सेकेंड, तो एक सेकेंड में वो 0.06 मीटर मतलब अप्रोक्सीमेटली 6 सेंटीमीटर्स इतना डिस्टेंस वो चल सकता है। एंड सिमिलरली ह्यूमंस जो हैं वो 2 मीटर पर सेकेंड के आसपास उनकी स्पीड जो एवरेज स्पीड है वो होती है। अगर हम ह्यूमंस जो हैं वो रनिंग पे हैं, स्प्रिंट में, ठीक है, तेज भाग रहे हैं, तो वो 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, तो ये मीटर पर सेकेंड और सिमिलरली किलोमीटर पर आवर में हम इसको स्टडी कर सकते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है जिससे आपको ओवरऑल थोड़ा सा आइडिया लग सकता है कि कोई चीज़ कितनी फास्ट मूव कर रही है इन टाइम, उसको हम कैसे स्टडी कर रहे हैं। नाउ लेट्स लुक एट कि यूनिफॉर्म स्पीड या कांस्टेंट स्पीड ये आपके पास क्या है। तो यूनिफॉर्म स्पीड आपके पास होती है कि अभी इनिशियली हमने डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दो क्वांटिटीज ली, उनको जब हमने डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट में जब हम टाइम को ऐड करेंगे, जब हम टाइम के रिस्पेक्ट में इसको स्टडी करेंगे तो हमारे पास डिस्टेंस और टाइम को मिलाकर जो क्वांटिटी है वो बनती है स्पीड। अब स्पीड में हमने जब हमने देखा कि हमारी जो Motion है वो नॉन यूनिफॉर्म हो सकती है, तब हमने एक कंसेप्ट बनाया जो कि था हमारा एवरेज स्पीड। एंड जैसे कि हमने इससे पहले डिस्कस किया कि एक होती है यूनिफॉर्म Motion, उसी तरीके से आप एग्जैक्टली उसी के ऊपर प्लॉट कर सकते हो कि हमारे पास जब एवरेज का कंसेप्ट हम ना लें और हम कहें कि नहीं स्ट्रिक्टली हमें चाहिए कि कोई चीज़ बिल्कुल इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करे इन इक्वल टाइम, तो तब हम उसको कह देते हैं कांस्टेंट स्पीड और यूनिफॉर्म स्पीड। तो जो भी नॉन यूनिफॉर्मिटी है उसको हमने ख़त्म करने के लिए क्या किया, एवरेज स्पीड का कंसेप्ट लगा दिया हमारे जो भी लॉन्ग रूट्स या ट्रैवल्स होते हैं उसके लिए। बट कुछ केसेस में हम जो कि साइंटिफिक जितनी स्टडीज़ हैं वहाँ पर जब हम स्टडी करेंगे तब हम उसको कांस्टेंट स्पीड या यूनिफॉर्म स्पीड को ज़्यादा वैल्यू देंगे। सो इन दिस वे हमने ये स्पीड का जो कॉलम है वो अंडरस्टैंड किया। नाउ तो uniform speed, basic definition is a body has a uniform speed if it travels equal distance in equal interval of time. So the same thing, same definition, but यहाँ पर जस्ट इक्वल डिस्टेंस, ठीक है, इसके ऊपर ज़्यादा वैल्यू देते हुए हमने इसको यूनिफॉर्म स्पीड ये वैल्यू दे दी। तो एक यूनिफॉर्म स्पीड का एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो आप देख सकते हैं जैसे कि ये टॉर्टोइज जो है ये मूव कर रहा है एक यूनिफॉर्म स्पीड के साथ, इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है in equal interval of time. So उसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि एक ग्राफ बन रहा है कि टाइम में आपका डिस्टेंस भी इक्वल ट्रेवल हो रहा है और स्ट्रेट लाइन एक जाता जा रहा है। नाउ अब ये जो न्यूमेरिकल है ये हमें क्या बता रहा है, बेसिकली इसी चीज़ का स्पीड का हमें एक एग्जाम्पल बता रहा है एंड इसके यूनिट कन्वर्जन्स को हमें थोड़ा सा समझा रहा है। तो basically a scooterist covers a distance of 3 kilometres in 5 minutes. So 3 kilometre का डिस्टेंस 5 मिनट में कवर किया, ठीक है, एक स्कूटर के द्वारा, ठीक है, and then calculate its speed in. तो अब इसकी स्पीड हमें चाहिए।
एंड स्पीड किसमें कंसीडर की हुई है, किसमें मांगी हुई है, एक तो सेंटीमीटर पर सेकंड में, एक मीटर पर सेकंड और एक किलोमीटर पर आवर में। तो बेसिकली हमें first thing, first hand thing ये पता है कि थ्री किलोमीटर जो है इन फाइव मिनट्स, तो उसका मतलब हमारे पास क्या हुआ कि थ्री बाय फाइव किलोमीटर पर मिनट, ये हमारे पास बेसिक चीज़ आई कि थ्री किलोमीटर इन फाइव मिनट। अब अगर मुझे इस किलोमीटर को मुझे मीटर में चेंज करना है या सेंटीमीटर में चेंज करना है तो थ्री किलोमीटर्स को मैं थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके मीटर में, एंड देन फर्दर हमें पता है एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं तो वो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके सेंटीमीटर्स में, सो दिस थ्री लाख सेंटीमीटर्स हम ट्रैवल करेंगे। एंड उसके साथ हमें चाहिए सेकंड में, तो हमें पता है कि एक मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं, तो फाइव मिनट, मिनट की जगह मैं सिक्सटी सेकंड रखता हूँ and we get three hundred seconds. So overall हम three lakh centimetre divide by three hundred seconds, so thousand centimetre per second ये हमारे पास आंसर आ जाता है। सिमिलरली हम और कन्वर्जन्स यूज़ कर सकते हैं जिससे हम मीटर पर सेकंड या किलोमीटर पर आवर में इसी स्पीड को कैलकुलेट कर सकते हैं। हमने सिमिलरली कन्वर्जन्स यूज़ किए एंड उसको अलग-अलग यूनिट्स में कैलकुलेट किया। एंड स्पीड जो है वो हम देखते हैं हमारी डेली लाइफ में काफ़ी हम यूज़ करते हैं। So this is like your speed limit कहीं पर मेंशनड होती है, या uh, जो स्पीडोमीटर से ये जो uh, पुलिसमैन है ये किसी भी व्हीकल की स्पीड मेज़र कर रहे हैं एक स्पीडोमीटर से, ताकि उसका चालान काटा जाए या नहीं वो डिसाइड कर सकें। तो इस तरीके से स्पीड जो है ये कंसेप्ट हमारा रेगुलर लाइफ में हर जगह यूज़ होता रहता है। Now move to the next numerical which is the train A travelled a distance of 120 kilometre in three hours. So 120 kilometre in three hours, तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि वन आवर में आपके पास 40 किलोमीटर ट्रेवल किया होगा, तो 40 किलोमीटर पर आवर की उसकी ट्रेन की स्पीड है। नाउ ठीक है, whereas another train B travelled a distance of 180 kilometre in four hour, तो फोर आवर में 180 किलोमीटर ठीक है उसने ट्रेवल किया है। विच ट्रेन ट्रेवल्ड फास्टर? तो हमने फर्स्ट में ये देखा कि 120 किलोमीटर ट्रेवल हो रहा है इन थ्री आवर्स, एंड नेक्स्ट में हमने देखा कि ओके 180 किलोमीटर ट्रेवल हो रहा है in four hours. So 120 in three hours, तो वन आवर में हमारे पास बनेगा 40 किलोमीटर्स।
And अगर मैं देखूंगा कि 180 kilometre in 4 hour, then 180 divide by 4, तो ये ऑब्वियसली आपका 40 से ज़्यादा है। तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो ये यहाँ पर आ रहा है speed of one train is, first train is 40 kilometre per hour and the next train is this is 45 kilometre per hour. So basically यहीं पर हम कंक्लूड कर सकते हैं कि this train B, second train is faster. And let's look at the next numerical. A car travels 20 kilometer at a uniform speed of 40 kilometer per hour and the next 30 kilometer at a uniform speed of 20 kilometer per hour. Find its average speed. तो क्या है कि a car travels 30 kilometer at a uniform speed of 40 kilometer per hour. तो पहले जो 30 किलोमीटर है वो क्या है, 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल किए हैं, and then next 30 kilometre at a uniform speed of 20 kilometre per hour. तो अगले जो 30 किलोमीटर्स हैं वो 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल किए गए हैं। तो what is the find its average speed. तो जैसे कि हमें पता है कि एवरेज स्पीड का आपका फॉर्मूला क्या होता है, so this is total distance by total time. So total distance is के पहले 30 kilometres and again 30 kilometres, तो आपके पास 60 किलोमीटर्स जो है वो आपके पास टोटल डिस्टेंस बन रहा है, ठीक है। अब आपको चाहिए यहाँ पर टोटल टाइम, तो टोटल टाइम आपका कितना लगा, तो टोटल टाइम आपको फाइंड आउट करने के लिए आपको यहाँ पर दो टाइम फाइंड करने पड़ेंगे। फर्स्ट टाइम जो जब वो 40 की स्पीड से चल रहा है 30 किलोमीटर्स, उसमें कितना टाइम लगा, and second next 30 kilometre वो 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है तो उसमें कितना टाइम लगा। तो हम जो हमारे पास फॉर्मूला है speed equal to distance by time, इसमें हमें स्पीड पता है, डिस्टेंस पता है, तो हम इसमें टाइम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो from the first part of the journey वो हमारे पास थ्री बाय फोर आवर्स इतना टाइम आता है, and from the second part of the journey जब हमारे पास 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है और डिस्टेंस 30 किलोमीटर है, देन हमारे पास ये आता है थ्री बाय टू आवर्स का यहाँ पर टाइम आ जाता है। तो हम टोटल टाइम फाइंड आउट करते हैं three by four plus three by two hours, तो ये हम टोटल टाइम यहाँ पर फाइंड आउट कर लेते हैं। एंड टोटल डिस्टेंस है हमारा 60 kilometre obviously, so 30 first and 30 बाद में। एंड देन हमारे पास एवरेज स्पीड बन रही है total distance travelled by total time taken, तो इनका रेशो। एंड ओवरऑल ये फाइनली सॉल्व करके आपके पास 26.6 किलोमीटर पर आवर आ जाता है, जो कि है आपकी average speed in this case.
सो, इस लेक्चर में अगर हम देखें तो हमने सबसे पहले हमने Motion की डेफिनेशन को स्टडी किया। What is motion? तो कोई भी चीज़ किसी स्टेशनरी रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में अगर इन टाइम अपनी पोजीशन को चेंज कर रही है, so then that thing is in motion. Then इस Motion को हमने टाइम के साथ कोरिलेट किया तो हमारे पास यहाँ पर दो तरह की क्वांटिटीज आई, एक हो सकता है हमारा डिस्टेंस एंड दूसरा हो सकता है हमारा डिस्प्लेसमेंट। डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट जो है वो हमारे पास हमने कई एग्जांपल्स के थ्रू देखा कि कैसे हम उसको समझ सकते हैं कि एक है आपका एक्चुअल पाथ लेंथ और एक है आपकी शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ। अब इसके बाद क्वांटिटी आती है जिसे हम कहते हैं uniform and non uniform motion. तो जब यूनिफॉर्मली कोई चीज़ इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रही है इन इक्वल टाइम में तो वो यूनिफॉर्म Motion में है, एंड अगर वो चीज़ इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल नहीं कर रही, अनइवन डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है अलग-अलग टाइम्स के अंदर, तो वो क्या है, वो आपके पास नॉन यूनिफॉर्म Motion आता है। Then further we added the concept of speed. Speed के अंदर आपके पास बेसिकली कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया कितने टाइम में, ये हमने स्टडी किया। लेकिन यहाँ पर भी दो कंसेप्ट आगे बने कि आइदर इट वाज यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म। तो जब वो यूनिफॉर्म होगा तो वो एक कांस्टेंट स्पीड से किसी भी चीज़ की Motion रहेगी, और जब वो नॉन यूनिफॉर्म रहेगा आपके पास, जैसे कि हमारे जनरल डेली लाइफ में जो ट्रैवल होता है वहाँ पर हम एवरेज स्पीड का कंसेप्ट लेते हैं और उससे चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं। फाइनली हमने देखा कुछ न्यूमेरिकल्स के थ्रू कि ये जो स्पीड है ये किस तरीके से कैलकुलेट की जा सकती है या इसमें यूनिट कन्वर्जन्स किस तरीके से किए जा सकते हैं। I hope you like this lecture. इस लेक्चर में हमने डिस्कस किया lakhmirsingh manjeetkaur की physics की ninth क्लास की बुक का चैप्टर 1 का कुछ पोर्शन। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा हो then please like this video, इसे शेयर कीजिए और आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Take care, have a very good day.